हंजी बचे, Economics में आपके पास में दो बुक हैं, फर्स्ट बुक है आपका Statistics for Economics and सेकिंड बुक है आपके पास में Micro Economics. बचे, हमने Micro Economics स्टार्ट किया हुआ है, जिसका एक्जाम में 40 marks का weightage है और इसमें बचे, चार युनिट हैं, हमने सबसे पहले unit 2 लिया है, जिसका नाम consumer behavior है और इसका एक्जाम में 13 marks का weightage है और इसमें हमने 4 chapter हैं और उसमें से chapter number 1 हम utility हमने स्टार्ट किया है और utility जिसको हम cardinal approach भी कहते हैं, तो आएए बचे, अब हम question number 6 को continue करते हैं, class 2 में, तो बचे, question है, explain the law of diminishing marginal utility, तो first of all आपके mind में आया होगा सरी ये question क्या है, तो आएए पहले question को समझते हैं, फिर उसको हम explain करते हैं, बचे, low का मतलब होता है एक नियम, एक सिधान्त, जो की होता ही है, क्या हो करने की बात कर रहा है, यहाँ पर, diminishing marginal utility, बचे, आपके mind में आया होगा, marginal utility सर क्या है, तो आएए पहले समझते हैं, इस marginal utility के बारे में, बचे, किसी भी particular unit को अगर आप consume करते हैं, तो उस single unit से, उस last unit से, उस particular unit से, आपको जो भी satisfaction level मिलता है, उस satisfaction level को economics के terms में हम marginal utility कहते हैं, धान रखिएगा, single unit से, last unit से, individual unit से, मिलने वाले satisfaction level को ही हम economics में कैसे express करते हैं, marginal utility के terms में हम उसको express करते हैं, तो बचे, सबसे पहले आपको समझना होगा, marginal utility के बारे में, या फिर मैं कहूँ, तो आपको satisfaction level के बारे में समझना होगा, तो बचे, सबसे पहले मेरा question आपके सा satisfaction level है, कई बार देखते हैं, कि हम किसी भी चीज़ को consume करते हैं, तो हमारा satisfaction level low रहता है, और कभी हम किसी चीज़ को consume करते हैं, तो हमारा satisfaction level काफी high होता है, तो बेटा, हमारा satisfaction level है, ये किन चीज़ों पर depend करता है, मेरा पहला question आपके साथ पर यही है, इस question को समझने से पहले, mostly बच्चे आपके mind में यही आया होगा कि किसी भी commodity के consumption के बाद हम कितने satisfied होंगे यह उस commodity की quality पे depend करता है अगर high quality अच्छी quality होगी तो हम ज़्याद़ satisfied होंगे low quality होगी तो हम कम satisfied होंगे तो हमारा satisfaction level पूरी तरीके से commodity की quality पे depend करता है अगर आप यह सोच रहें तो यह आपका बच्चे correct नहीं है क्यों नहीं है correct इसको एक example से clear करते हैं बच्चे देख लिजे जैसे माल लिजे आपको बहुत तेज प्यास लग रही है और एक glass water आपको मिल जाता है drink करने के लिए तो उस एक glass water में आप बहुत enjoy करेंगे बहुत आपका satisfaction level बहुत high रहेगा बच्चे जब second glass मैं दूँगा आपको water का तो वो same quality रहेगा clear है और आप consume करने वाले भी आप ही हैं आप भी same, वो भी same, सब कुछ same लेकिन second glass से आपको satisfaction level वो नहीं रहेगा क्यों नहीं रहेगा जब commodity की आपने कहा कि जब commodity की quality पर ये चीज़े depend करती है कि हम कितना satisfied होंगे तो बच्चे पहले भी होई quality थी और बाद में भी होई quality है तो पहले आप ज़्यादा satisfied हो रहे हैं second glass से आप उतना satisfied नहीं हो रहे या second glass से आपको उतना मज़ा नहीं आ रहा है क्यों नहीं आ रहा है जब quality same है तो तो आपका satisfaction level भी same रहना चाहिए अगर हमारा satisfaction level किसी community की quality पर depend करता है तो है ना बट ऐसा generally नहीं होता है हम कम satisfied होते हैं तो एक चीज़ तो clear होगी बेटा कि हमारा satisfaction level किसी community की सिर्फ quality पर ही depend नहीं करता है तो फिर किसी पर depend करता है हमारा satisfaction level हमारी needs पर depend करता है अगर आपको बहुत तेज प्यास लग रही है तो वही पानी आपको बहुत satisfied करेगा प्यास कम लग रही है तो वही same quality की चीज़े आपको कम satisfied करेगी प्यास नहीं है आपकी नीट्स नहीं है तो आपको कुछ भी satisfied वो नहीं करेगी भूख बहुत तेज लग रही है तो first चपाती को आप बहुत enjoy करकर के consume करते हैं क्योंकि आपकी नीट्स बहुत हाई होती है उस समय तो बच्चे अगर आपकी नीट्स हाई होगी आपकी नीट्स जादा होगी तो फिर आपका satisfaction लवल भी आपका हाई रहेगा और अगर आपकी नीट्स लो रहेगी तो satisfaction लवल भी आपका लो रहेगा अगर आपको उस चीज की needs नहीं रहेगी तो उसमें कितनी भी या कोई सी भी quality रहे आपको उसको लेकर के कोई भी satisfaction level नहीं रहेगा अगर आप pure vegetarian है तो non-veg कितनी बच्ची तरह के सर्व किया जाए आपके सामने तो उससे आपको कोई satisfaction level नहीं मिलेगा तो एक चीज तो अपने mind में अच्छे से set कर लीजी आप क्या कि किसी भी community के consumption के बाद हमें जो भी satisfaction लेवल मिलता है हमारा satisfaction लेवल किन चीजहों पर डिपेंड करता है हमारा satisfaction लेवल बच्चे हमारी needs पर डिपेंड करता है clear है needs ज़्यादा रहेगी तो satisfaction level ज़्यादा मिलेगा needs कम रहेगी तो satisfaction level कम मिलेगा satisfaction level को क्या कहेंगे economics की terms में बताइए आप बताइए क्या कहेंगे marginal utility कहेंगे तो बच्चे low of diminishing marginal utility मतलब कि हमारे satisfaction level का लगातार गिरते रहना एक ऐसा नियम है जिससे कि हमारा satisfaction level continuously fall होता चला जाता है क्या है ये low आईए इसी को explain करना है में clear है बच्चे तो बच्चे एक हम imaginary schedule ले रहे हैं इस schedule से मैं इसको explain कर रहा हूँ clear है for example मान लिजिए कि आप unit of ice cream consume कर रहे है clear है और marginal utility मतलब कि आपको इस ice cream से मिलने वाला satisfaction level को represent कर रहे हैं तो बच्चे first ice cream आप consume करते हैं तो इससे आपको कुछ अपना एक अलग satisfaction level आपको मिलेगा वो satisfaction level क्या मिलेगा उसको समझाने के लिए मैं इसको numerically form में express कर रहा हूँ सिरफ समझाने के लिए clear है बच्चे तो first ice cream से हमें 20 utils का satisfaction level मिला है मान लिजिए अब आप ये सोच रहे होंगे मुझे पता है आपके mind में क्या चल रहा है कि सर satisfaction level को तो हम कभी भी numerically terms में express नहीं करते हैं तो फिर हमें ये क्यों पढ़ाया जा रहा है आपके mind में act करवाया जाता है किसी भी actor actress से वो act करवाया जाता है जिससे कि उस story को easily आप तक deliver कर सकें ऐसा होता है न clear है तो वो लोग basically वो नहीं है उसके बाद भी story पे तो कोई impact नहीं पड़ता है story तो fake नहीं हो जाती है नहीं होती है न real story based movie देखते है कोई भी किसी से भी आप acting करवा लीजिए लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वो story fake हो गई है तो बच्चे चीजों को easy करने के लिए समझाने के लिए यहाँ पर क्या करा है satisfaction level को तो ऐसे समझाना बड़ा difficult हो जाएगा क्योंकि इसको तो express ही नहीं कर सकते है हर चीज का तो अपना एक unit होता है weight का अपना kg होता है distance का km मीटर होता है time का hour second होता है आपका even temperature जो होता है उसका भी अपना जो है degree होता है हर चीज को measure करने का standard unit है तो यहाँ पर satisfaction level को measure करने का जो unit रखा गया है उसका नाम दिया गया utils तो first ice cream के consumption से आपको माल लीजिए 20 utils मिला अब आप कहेंगे सर ऐसे कैसे पता लगएगा 20 utils ही मिलेगा बिटा imaginary schedule है आप अपनी तरफ से कुछ और माल लीजिए आप ऐसे नाराज मत होईए आप 100 ले लीजिए अपनी तरफ से ठीक है ना हमें तो क्या करना है हमें तो concept को समझना है आप help किसी से भी ले सकते हो आप act किसी से भी करवा सकते हो यह आप के उपर है तो बिटा first ice cream आप consume करते हो तो हमें कितना मिला 20 utils मिला ठीक है clear है and second ice cream को जब मैं consume करूँँगा ice cream भी वही price भी होई consumer भी होई सब कुछ same है but second ice cream हमें क्या 20 utils का satisfaction level देगी क्या हमें same satisfaction level देगी क्या हमें more than 20 utils का satisfaction level देगी क्या हमें पहले से ज़्यादा संतुष्टी का इस्तर देगी satisfaction level क्या पहले से ज़्यादा देगी हमे या पहले जितना देगी नहीं बेटे, ना तो पहले जितना देगी, ना पहले से ज़्यादा देगी second ice cream से जो हमें satisfaction level मिलेगा न वो last से हमें कम मिलेगा अब आपके माइने में आया हो question sir, कम क्यों मिलेगा थोड़ी देर पहले हमें भी discuss किया है कि बचे हमारा satisfaction level कि चीज़ों पर depend करता है क्या commodity की quality पर depend करता है, नहीं न, आप बिलकुल सही कह रहे है हमारी needs पर depend करता है, हमारी wants पर depend करता है तो बेटा जब आपने first ice cream consume कर लिया है अब आप second ice cream के तरफ जा रहे हैं, तो क्या आपके needs उतने ही रहेगी या आपके needs का कुछ part satisfied हो चुका होगा first ice cream के बाद, तो बेटा first ice cream के बाद आपके needs कुछ level तक आपके fulfill हुई है, clear है न, second ice cream पर जब आप पहुँचे थे तो अब आपके पास पर वो needs नहीं रही, जो पहले रहा करती थी तो अब आपके needs पहले से कम है, same quality होने के बाद भी, same price होने के बाद भी अब वो आपको satisfaction level पहले के compatibility कम देगा क्योंकि satisfaction level हमारे needs पर depend करता है और इसी तरीके से आप जब third ice cream consume करेंगे तो already आप two ice cream consume कर चुके हैं, आपके needs का कुछ part fulfill हो चुका है तो उससे मिलने वाला satisfaction level आपका क्या हो जाएगा थर्ड ice cream से, last ice cream, second ice cream से मिलने वाला satisfaction level के कम रहेगा, क्योंकि आपने already second ice cream consume करकर के अपनी needs को fulfill कर लिया है, उसको कुछ level तक आपने satisfied कर लिया है तो बच्चे continuously अगर आप किसी भी commodity का consumption करते चले जाएंगे तो आपकी wants, आपकी needs fulfill होती चले जाएगी, आपकी needs कम रहती चले जाएगी और आपको next minute आकर के वो same quality होने के बाद भी आपका satisfaction level को equal नहीं रख पाएगी क्योंकि आपकी needs कम है, तो satisfaction level आपको कम देगी बच्चे एक time ऐसा जरूर आएगा कि आपको उससे मिलने वाला satisfaction level क्या हो जाएगा जीरो मतलब कि आपको कुछ जो ही नहीं कर रहे हैं उसको, कुछ आपको satisfaction level ही नहीं मिल रहा है करते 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 आगे बढ़ते से लिजाए एक time ऐसा आएगा जब आप उसको stop करते हैं इस टॉप क्यों करते हैं आप आप करेंगे सर इसलिए करते हैं भई पैसे लगते हैं अब इतना पैसा कहां से लाएंगे अच्छा अगर ऐसी बात है तो मेरे example सुनिए शादी में कौन से पैसे लगते हैं वहां क्या आप continue करते रहते हैं वहां भी तो stop करते हैं तो क्यों stop करते हैं आप क्यूंकि आपके needs पूरी तरीके से जितनी भी थी वह fulfill हो चुकी है अब आपके अंदर needs बची नहीं है तो same quality जब आपकी needs नहीं है तो वह आपको satisfaction level भी नहीं देगा तो zero satisfaction level आपको point of strategy कहते हैं इसको clear है बच्चे clear है जब fully satisfied हो गया consumer तो ऐसे से बाद भी जब आप fully satisfied हो चुके हो कोई forcefully आपसे consumption करवा देता है तो आपकी health pace का negative impact पड़ता है जिसको हम disutility कहते हैं या फिर negative हम इसको minus sign से represent करते हैं तो अच्छे से clear हो गया कि कि किसी भी commodity को continuously consumption करते चले जाओगे आपके needs fulfill होती चले जाएगी needs कम रहती चले जाएगी इ connection से मिलने वारा satisfaction level continuously damnishing होगा फॉल होता रहेगा तो यही कोशनता हमारा explain the law of damnishing margin utility satisfaction level का continuously fall होने के लोगो explain करना है तो आएए देखते हैं हमारे theory में क्या लिखा हुआ है यह तो हमने समझा है theory को पढ़ते हैं तो बच्छे theory क्या कहता है जब देखिए the law states as more and more units of a commodity are consumed marginal utility bracket में मैंने बता रखा है कि margin utility का मतलब का होता satisfaction level तो क्या कह रहा है the law states as more and more units of a commodity are consumed marginal utility derived from each successive units goes on falling suppose a hungry man wants to eat माल लिजी एक कोई भुका वैकती है उसकी खाने की इच्छा है the first chapati which he eats will give him maximum satisfaction level first chapati उसको maximum satisfaction level देगा says hundred utils clear and second chapati will also fetch him utility मैंने यह नहीं कहा कि second chapati उसको satisfaction level नहीं देगा जरूर देगा but first के compatibility में but not as much as the first one because a part of his hunger is satisfied by 18 the first chapati clear है बच्चे समझ में आ गया clear है आपको PDF available करवाया गया है उस PDF में आप कहेंगे अगर हमारे पास में फाइब मार्क समाएगा तो कि इतना लिखना पड़ेगा नहीं बच्चे ज्यादा लिखना पड़ेगा यह पूरा all over मैं आपको समझा दिया है आपके पास में PDF प्रको analyze करके और सारी बुकों को लेकर करके आप क्या बुक recommended करेंगे कोई बच्चा संदीब गर कहेगा कोई दीपासरी कहेगा कोई सिभी सस्देवा कहेगा कोई ससती कहेगा उन सभी बुक को analyze करके प्रिवीज सेर सारे question paper को analyze करके वो content हम आपको available कर वा रहे हैं उस content से बह focus कीजिएगा clear है न यह तो आपको first term में ही पता लग जाएगा कि मैं आपसे किस level तक कि मैं आपसे बात कह रहा हूं जब first term में आपका एक एक question जो आपको हम material available करवा रहे है economics में उसे match करेगा clear है तो आप confused नहीं होंगे कि sir यह sufficient है या नहीं है वो sufficient है exam में कैसे attempt करना है कैसे underline करना है कैसे point of answer लिखना है आपको वो सब कुछ PDF में करके दिया हुआ है design करके दिया हुआ है आपको आपको बसको follow करना है और 100 out of 100 score तक हमें पहुचना है clear है बच्चे सज माया तो पूरी theory सब कुछ आपको PDF में मिल जाएगी clear है मिल चुकी है आपको clear है बच्चे तो law of diminishing margin utility most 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 important question है आपके exam के point of view से जो कि 5 marks और 3 marks में vary करता है इन्हें में से किसी भी marks में आपका आता रहता है तो आपको सुझ में आ गया अब आज के बाद आपने उपर आप किसी भी practical example को apply करके देख लेंगे कोई भी चीज आप सोचके देख लेंगे कितने भी favorite आपके क्यो से आपकी needs fulfill होती है अब next के लिए needs कम रह जाती है और satisfaction level हमारी needs पर depend करता है इसलिए next से हमारे मिलने वारा satisfaction level कम रहोता है clear बच्चे मैंने एक एक point आपको अच्छे से clear करवाए है हाँ जी बच्चो अब हम question 6 law of diminishing marginal utility के theory को पढ़ने के बाद इसके diagram पर आ गए और आपके mind में सबसे पहला question यही आया होगा कि sir economics में diagram का क्या rule है तो बच्चे इसको part 1 में already discuss किया जा चुका है आप देखें यहाँ पर जराप तो बच्चे यहाँ पर आपके पास में अगर आप किसी भी story को आप book पे read करते हैं उसको और ऐसे समझना और किसी भी story को आप movie की थिरो थेटर में जाकर के आप देखना दोनों में जो फर्क आता है यही फर्क economics में उसकी theory का और उसके diagram का होता है तो जो theory आपको समझाने की कोशिश कर रहा है उसी knowledge को वो picture के form में deliver कर देता है same knowledge को तो उसको हम economics में diagram कहते हैं तो हमने अभी पढ़ा law of diminishing marginal utility जिसमें हमने यह पढ़ा कि हम किसी भी commodity कोई भी commodity हमारी कितनी भी favorite क्यों ना हो अगर हम उसका continuously consumption करेंगे तो next unit से मिलने वाला जो हमारा satisfaction level है वो क्या होगा continuously वो fall होता चला जाएगा अब आप इसके पीछे अपने logic को भी अच्छे से समझा है इसके पीछे क्या logic है बच्चे इसके पीछे logic यह है कि हम किसी भी commodity के consumption से कितने satisfied होंगे वो उस commodity की quality पे depend नहीं करता है वो हमारी needs और हमारी wants पे depend करता है क्योंकि अगर quality पे ही depend करता तो एक glass पानी first time आपको जो enjoy करवा रहा है आप उससे जो satisfaction ले रहे हैं second glass पानी भी तो same quality ही है और consumption करने वाले भी आप ही है तो बट second glass पानी से आपको उतना satisfaction level नहीं मिलता है मैंने कहा रहा कि नहीं मिलता है मिलता है उतना नहीं मिलता उतना का मतलब last वाले जितना नहीं मिलता है मिलता है लेकिन last वाले जितना नहीं मिलता है कम मिलता है तो क्यों ऐसा क्यों हुआ same glass same पानी same consumption करने आला consumer हर कोई बिलकुल same है तो फिर आपको अब आपका satisfaction level फॉल क्यों हुआ क्योंकि ये quality भी depend नहीं करता अगर quality भी depend करता न तो second time पर भी मैं उतना ही satisfied होता जितना कि मैं first time पर satisfied हुआ हूँ क्योंकि दोनों time पर quality same रही है बड़ ऐसा generally होता नहीं है इससे कम satisfied हम होते हैं उसके पीछे क्या logic है हमारी needs हमारी wants पर depend करता है हमारा satisfaction level जब आप एक glass पानी आप consume करते हैं उसको drink करते हैं आप तो आपका need कुछ हट तक fulfill हो जाती है अब second time में पहले जितनी needs आपकी रहनी जाती है needs पहले से कम रह जाती है इसलिए अब आपके पास में needs भी कम है तो अब आपको second glass पानी आपको satisfaction level भी last के compatibility कम देगा थर्ड ग्लास में आपको satisfaction level आपका और कम हो जाएगा क्योंकि आप second glass drink करने के बाद आपके पास में आपके needs और fulfill हो जाएगी आपके needs और कम रह जाएगी तो वह आपको और कम satisfaction level देगा चैनली देखता है ने कई बहुत तेज भूग लगरी होती है और फिर हमें जब खाना मिलता है तो फर्स चापातिस हमें कितना अच्छा लगता है क्योंकि उससे में हमारी needs high होती है तो high needs होगी तो higher level of satisfaction level मिलेगा आपकी needs का level low होगा तो lower level of satisfaction level मिलेगा तो एक बात अपने mind में आप set कर लिजिए कि हम कितने satisfied होंगे यह किन चीजों पर करता है यह हमारी needs पर quality of the commodity पर यह हमारी ice cream consume कर रहे हो और first ice cream पर आपको for example satisfaction level जो मिल रहा है और हर एक each single last unit से आपको जो satisfaction level मिलता है उस satisfaction level को हम क्या कहते हैं उसको हम marginal utility कहते हैं तो economics के terms में इसको marginal utility आप कहेंगे तो first ice cream से आपको 20-20 utils का satisfaction level मिला अब आपके mind में आया होगा कि sir कैसे measure हो गया satisfaction level तो बच्चे आप 20 नहीं आप जो है 100 अज्यूम कर लिजे कोई भी यह एक imaginary schedule है आप कुछ भी imagine करकर के आप यहाँ पर आप assume कर सकते हैं आप 100 कर लिजे 500 कर लिजे चुकि basically बच्चे अगर हमें किसी story को movie में convert करना है तो हमें उसके लिए act play करवाना होगा और जब हम act play करवाएंगे तो एक्टर हम कोई सा भी ले ले इससे फरक नहीं पड़ता है इस story तो आपका वो semi express होगा तो आप इस schedule में चीजों को clear करने के लिए आसान बनाने के लिए आप तक चीजों को पहुचाने के लिए knowledge को और अच्छी तरीके से express करने के लिए हम यहाँ पर कुछ help ले रहे हैं तो यह एक imaginary schedule है practical life में generally ऐसा होता नहीं है बर theoretical life में आप क्यों पढ़ रहे हैं इसको ताकि आपके लिए समझना और हमारे लिए समझाना आसान हो इसलिए हम पढ़ रहे हैं satisfaction level को numerically forms में express करके मेरी बात समझ रहे हैं तो first need से for example मान लेजिए हमें base utile का satisfaction level मिलता है तो second ice cream जब आप consume करेंगे तो second ice cream से आपको आपके पास पे satisfaction level first जितना या first से ज़्यादा नहीं मिल सकता है क्योंकि जब आप first ice cream consume कर लेंगे तो आपके needs का कुछ part satisfied हो चुका है अब आपके पास पे उस level की need नहीं है पहले से कम need है इसलिए same quality के होने के वापजूद भी second ice cream आपको last के compatibility कम satisfaction level देगा तो second से आपको क्या है कम satisfaction level मिला थर्ड consume करेंगे तो थर्ड से भी satisfaction level आपका क्या रहेगा second के compatibility आपका कम रहेगा क्योंकि जब आप एक और ice cream कंस्यूम कर लेंगे तो आपकी needs और कम रह जाएगी ice cream को ले करके और आपकी needs पर depend करता है satisfaction level आपकी needs अब कम है तो satisfaction level भी कम मिलेगा तो बच्चे कोई भी चीच कितने भी favorite क्यों ना हो आपको अगर आप continuously consumption करते हैं तो आपकी needs फुल्फिल होती चली जाती है अब आपकी needs कम रहती आगे next के लिए कम बसती है तो next आपको satisfaction level लास्ट की compatibility कम देता है क्योंकि आपका satisfaction level पूरी तरीके से आपकी needs पर depend करता है एक time ऐसा जरूर आएगा जब आपकी needs completely फुल्फिल हो जाएगी आप पूरी तरीके से satisfied हो जाएगे आपकी needs फुल्फिल हो गई एक time situation जरूर आएगा अगर आप खाना खाते हैं तो फिर आप continuously खाते नहीं चले जाते हैं एक time जरूर उसको stop करते हैं कोई भी चीटा पर कितने फेवरेट क्यों ना हो आप करते हैं सर पैसों की बज़िए से stop करना होता है ऐसा नहीं है शादी बगरह में जाते हैं तो बताइए वहाँ पर कौन से आपके उपर पावंदी होती है नहीं होती है बड़ एक time पर आ करके stop करते हैं न करते हैं बच्चे stop तो कोई चीज आपको free में भी available हो तो एक time जरूर आएगा जब आप उसको stop करोगे करोगे क्योंकि एक time ऐसा आता है कि आपके needs fulfilled हो जाती है आपको उसको लेकर के needs नहीं बचती है जो आपके पास उसको लेकर के needs ही नहीं रही तो आप आप consume करोगे तो वो आपको enjoy नहीं करवाएगा आपको मज़ा नहीं आएगा आपको satisfaction level नहीं मिलेगा मतलब कि जीरो मिलेगा कितना मिलेगा नहीं मिलेगा मतलब जीरो मिलेगा तो एक situation ऐसा आया फिट यूनिट पे जहां पर आपका क्या जीरो रहा उसके बाद भी कोई अगर आपको forcefully consumption करवा दे कि नहीं आप प्लीस थोड़ा और consume कीजिए तो वो आपकी health पे एक negative impact डाल सकता है जिसको हम कहते हैं डिस utility तो वो negative हो जाएगा इस schedule को हमने पड़ा clear है अभी schedule दूल को diagram में express कर रहे हैं हम तो इसमें ज़रा अगर आप देखें बच्चे तो इस सीज में आपको देखने को मिलेगा पहले diagram कैसे बनाते हैं इसके पीछे समझ क्या होती है और डिसक्रस कर चुके हम class 1 में और आपको अच्छे समझ में भी आया होगा लेकिन हम हर एक चीजों में उसको repeat करते हुए आगी जाएंगे जिससे क्या वो पक्का हो जाएं बच्चे देखें marginal utility सबसे पहले आप देखिए diagram कैसा बनेगा M U का तो ice cream क्या हो रही है units बढ़ रही है एक चीज़ बढ़ रही है units बढ़ रही है देख रहे है न वन टू थरी फूर फाई और मिलने वाला satisfaction level क्या हो रहा है काम हो रहा है देख रहे हैं तो बच्चे relation कैसा है दोनों के बीच में नेगेटिव relation है एक पर जो आपके units पे और आपके पास में माजन utility इसमें यह increase हो रहा था दूसरा क्या हो रहा है है decrease हो रहा है दोनों में inverse relation है तो मैंने आपको confirm करवाया है कि कभी भी negative relation वाला आपका कोई भी schedule हो तो उसको diagram में आप convert करेंगे तो वो कैसा बनेगा वो diagram कैसा बनेगा left to right downward बनेगा कैसा बनेगा बच्चे left to right downward left to right downward क्लिर है समय आपको तो left to right डानवर्ड बनेगा यह बात confirm हो गई है और स्टेट लाइन बनेगा क्योंकि देखिएगा आपका constant rate 44444 तो left to right डानवर्ड बनेगा क्लिर है तो यहां पर हमने क्या कर रहा है इसको left to right read भी नहीं करेंगे आंसर क्रॉस कर देंगे क्लिर हैं तो आप इसको क्या है ना इसलिए कभी भी आप जीरो पे वाइक को टश मत कर देना क्योंकि वाइक सैटिस्फेक्शन लेवल को रिपर्जन कर रहा है marginal utility को एक्सप्रेस कर रहा है और अगर आप यहां टच कर दोगे तो यह आपको मैसेजवर करेगा कि आपने जीरो यूनिट कंजूम करा है और उसके बाद आपका साव्यिस्फशन लेवल क्या मिल रहा है आपको यह मिल रहा है जबकि ऐसा नहीं जी एंड second consume कर रहे हैं एक यूनिट और आपने Q1 तो यह MU है MU1 और दूसरे आप Q2 पे गए तो आपका क्या हुआ आपका दूसरे से satisfaction level कम मिला आपने 10th में पढ़ा हुआ ग्राफ में Y axis पे जितना उपर जाओगे उतनी डिजित बढ़ती है एकसे पे जितना राइट पे जाओग एक time आपका satisfaction level क्या मिल रहा है X axis को touch कर रहा है clear ना आपका Satisfaction level क्या मिल रहा है आपका और इसके बाद भी अगर आप conjunction करेंगे तो फिर आपका Satisfaction Level आपको पता है graph में कभी आगर आप नीचे जाते है तो Satisfaction Level क्यों होता है आपका cinnamon Moonerson इंचे संवज में आ गए आपको तो आपको यह टापिका अच्छे से बहुत बहुत बैधारीन तरीकेसे उम्मीद है कि क्लियर हो गयों के आज का टपिक क्लियर बच्छे तो आपको थ्योरी B मैंने last classes में आपको अच्छे से आपको clear किये और ये भी आप देख लीजिए clear है बच्चे, thank you बच्चे thank you so much हाजी बच्चे, अब हम question number 7 पे आगे है explain the assumption of law of diminishing marginal utility अब बच्चे, आपके mind में आया होगा कि सर ये assumption है क्या बच्चे, assumption का मतलब क्या होता है कोई भी चीच जब हम मान करके चलते हैं लट करके चलते हैं उसको हम assumption कहते हैं for example, मैं अगर आप से कहूँ कि कल दिन में धूप होगी कल दिन में रोशनी होगी तो इसके पीछे भी मैं ये assumption लेके चल रहा हूँ कि कल का वैदर सही होगा तभी मैं ये statement पास कर रहा हूँ तो बच्चे, assumption का मतलब क्या होता है कि कोई भी low जब applicable होता है या कोई statement जब आप पास करते हैं तो कुछ चीजे आप let करके चलते हैं उसको हम assumption करते हैं अगर आप simple way में देखें तो ऐसी situation, ऐसे times and conditions जहाँ पर कोई low applicable ना हो तो वहाँ पर हमें assumption लेना पड़ता है कि ये चीजे नौर्मा situation में हुई तब ही applicable होगी तो assumption का मतलब क्या हुआ वो situation, वो times and conditions जहाँ पर कोई low applicable ना हो तो हमें उसको क्या करना पड़ता है let करके चलना होता है मान करके चलना होता है assumption लेके चलना होता है कि ये चीजे ऐसी रही तो ही कोई भी low applicable होगा clear है बच्चे जैसे आपके पास में explain the assumption of low of diminishing marginal utility मतलब कि क्या क्या assumption ले जिसकी वज़े से low of diminishing marginal utility लेवल continuously fall उतों चले जाएगा उसके लिए क्या assumptions लेने है या फिर किस situation में ये low applicable जाकर के वो situation वो terms and conditions आपको explain करने है जहां पर ये low applicable नहीं होता है जिसकी वज़े से इसका हमें assumption लेना पड़ता है clear है बच्चे तो assumption में first assumption क्या है continuously consumption तो continuous consumption बच्चे आपका first condition क्या है कि low of diminishing marginal utility तभी applicable है जब आपका consumption continuous हो लगातार हो back to back हो एक ice cream consume कर रहे हो फिर आप second ice cream उसी time consume करो तो second ice cream से आपका satisfaction level कम रहेगा थड़ ice cream उसी के बाद consume करो तो थड़ ice cream से आपका satisfaction level कम रहेगा ऐसे नहीं एक आज consume किया तो एक आपने कल consume करा एक आपने कुछ समय के gap के बाद consume करा तो आप तो ऐसे हो सकता है कि कल आपको मेभी ज़्यादा satisfaction level मिले उस ice cream से आपकी नीड ज़्यादा हो कल या उसके बाद आपकी नीड और ज़्यादा बढ़ जाए उससे लेटिड तो आपका satisfaction level और बढ़ जाएगा ऐसे तो यह low कभी applicable हो ही नहीं पाएगा तो इस low का applicable होने के लिए ज़रूरी क्या है यह exemption लेकि चलते हैं कि हम continuously consumption करेंगे clear है बच्चे तो यह low तभी applicable है जब हम किसी भी commodity का consumption अगर continuously करते हैं clear है बच्चे तो अगर आप continuously consumption नहीं करेंगे gap तेंगे तो maybe आपका satisfaction level same रहे यह आपका ज़्यादा भी जा सकता है फिर यह ज़रूरी नहीं कि low applicable होगा ही तो low of diminishing margin utility के applicable होने के लिए यह exemption लेके चलना पड़ेगा कि आप continuously consumption कर रहे हैं clear है आपको बच्चो यह वो situation है जब आपका low of diminishing margin utility applicable होगा तो consumption क्या होना चाहिए आपका continuous होना चाहिए यह इसके जो है terms and conditions है clear है बच्चे तो हम इसमें बहुत सारे points पड़ेंगे और कौन-कौन चेंजम्शन सो सकती हैं बढ़ पहले तो क्या कह रहा है continuous consumption के ऊपर continuous consumption में यह कह रहा है कि it is assumed that consumption is a continuous process for example if one ice cream is consumed in the morning and another in the evening then the second ice cream may be provide equal or higher satisfaction compared to the first one clear है बच्चे एक ग्लास पानी अभी पीते हैं ग्लास पानी अगर आप कल पीते हैं तो इससे यह नहीं कि कल certification level आपका कम ही जाएगा कल अगर आपको उसके लिटी need जादा रही तो आपको कल यह ज्यादा certification level भी दे सकता है हाँ अगर आप back to back consumption करेंगे अगर आप एक glass drink करते हैं दूसरी glass drink immediately करते हैं तो दूसरी glass से आपका certification level कम आपको मिलेगा पर अगर आप gap दे देंगे तो gap देने के बाद आपके needs recover हो जाती है आपको फिर से उसकी needs बढ़ जाती है और needs बढ़ जाने के विए ज़रूरी नहीं है कि पहले से कम satisfaction level दे पहले के equal और पहले से ज़्यादा भी यह दे सकती है तो बच्चे low of diminishing margin utility के applicable होने के लिए compulsory condition क्या है इसके लिए compulsory condition यह है कि consumption जब भी हो continuously हो तभी next minute से मिलने वाला satisfaction level कम होता चला जाएगा कम होता दिखेगा clear है बच्चे तो first point से बच्चो clear है हाँ जी बच्चो second point है हमारे पास पे low assumption of low of diminishing marginal utility का second point है हमारे पास पे second assumption है हमारे पास पे जहां पर ये low applicable नहीं होगा या फिर इस low को applicable करवाने के लिए ऐसा होना चाहिए वो क्या वो आपके पास पे consumption of reasonable quantity बच्चे कभी भी अगर आप किसी भी community का consumption करते हैं तो उसके reasonable quantity को consume करें reasonable quantity क्या होता है अगर मैं tea की बात कर रहा हूं तो फिर मैं वहाँ पर एक cup tea की बात कर रहा हूं ये reasonable quantity है एक cup tea एक spoon tea की बात नहीं कर रहा हूं clear है अगर मैं चपाती की बात कर रहा हूं तो फिर मैं पूरे एक चपाती की बात कर रहा हूं एक bite चपाती की बात नहीं कर रहा हूं clear है बच्चे अगर मैं water की बात कर रहा हूं तो मैं एक glass water की बात कर रहा हूं वहाँ पर वहाँ पर एक spoon water की में बात नहीं कर रहा हूं तो बच्चे आप किसी भी community का अगर आप consumption करते हैं तो उसका एक reasonable quantity का consumption कीजिए उसके बाद आप next quantity का consumption करेंगे तो next से मिलने वाला certification level आपका कम होता है तब ही आपका low of diminishing marginal utility applicable होगा लेकिन बच्चे अगर आप reasonable quantity का consumption अगर आप नहीं करते हैं तो फिर आपका next से मिलने वाला certification level आपका last के compatibility आपका high भी हो सकता है for example आपको बहुत तेश प्यास लग रही है और आप क्या करते हैं एक spoon आप water drink अप करते हैं उसके बाद आप next spoon से जब आप पिएंगे तो हो सकता है आपकी प्यास और ज़्यादा हो जाए और आपको second से आप उसको और enjoy करें ice cream खाते हैं तो एक ice cream के consumption के बाद दूसरे ice cream के consumption से compare करें ना कि आपने एक bite consumption करा उसका second bite से आप उसको करें और मुझे तो और मजाने लगाए तो बच्चे एक आप reasonable quantity से compare करेंगे तभी आपका next से मिलने वाला satisfaction level लास्ट के compatibility आपका कम होगा clear है एक ice cream एक चपाती एक glass water एक कप टी यह सारे सारे reasonable quantity है तो आप reasonable quantity का अगर आपका अंजम्शन करते हैं तो next से मिलने वाला satisfaction लेवल आपका लास्ट के compatibility कम होगा लेकिन अगर आप reasonable quantity का अंजम्शन नहीं करते हैं एक बाइट तो यहां पर आपका next से मिलने वाला satisfaction लेवल में भी आपका लास्ट कंपटिबली ज्यादा भी हो सकता है clear है तो लो आफ डिमनेशिं माजन यूटिलिटी मतलब कि next unit के consumption से मिलने वाला satisfaction लेवल हमारा continuously follow तो चला जाता है इसकी क्या अजम्शन है इसके अजम्शन ये है कि हम reasonable quantity का consumption करें तब ही low applicable होगा तो यह हमारा क्या एक assumption है कि assumption low को applicable होने के लिए ऐसा होना जरूरी है clear है अगर यह नहीं हुआ तो low applicable नहीं होगा तो इस assumption को लेके चलेंगे तब ही हम इस लोग को बोल सकते क्या applicable होगा तो बच्चे क्या है यहां पर consumption of reasonable quantity it is assumed that a reasonable quantity of the commodity is consumed for example we should compare mu of glass of water and not our spoonfuls clear है if a thirsty person is given water in a spoon then every additional spoon will let him more utility so that hold the low true suitable and proper quality of the commodity should be consumed तो बच्चे क्या कह रहा है कि if a it is assumed that responsible quantity reasonable quantity of a commodity is consumed for example we should compare mu of glass of water and not a spoonfuls if he thirsty person is given water in a spoon then every additional spoon will him more utility so to hold the low true इस low को सच साबित होने के लिए low of diminishing margin utility होने के लिए क्या हो जाता है suitable and proper quantity of the community should be consumed एक उसकी standard unit का consumption होना चाहिए proper reasonable quantity का consumption होना चाहिए फिर next unit का consumption करते हैं तो उससे जो आपको certification मिलता है वो आपका कम होना चाहिए clear है बच्चे तो यह आपका था second point low of diminishing marginal utility के assumptions को समझने के लिए बच्चे मतलब कि किसी भी community का अगर हम continuously consumption करते हैं तो next unit से मिलने वाला satisfaction level हमारा continuously fall होता चला जाता है इसके assumption को समझने के लिए हम एक और point पे आ गए हम point number 3 पे बच्चे point number 3 क्या कहता है हमारा point number 3 हमारा independent utility के बारे में कहता है independent satisfaction level के बारे में कहता है मतलब कि low of diminishing marginal utility को applicable करवाने के लिए continuously किसी भी community का consumption करते हैं तो next unit से मिलने वाला satisfaction level आपका continuously fall होता चला जाता है इस लोग को applicable करवाने के लिए ये जरूरी है कि आपका independent satisfaction level हो independent utility हो ये assumption है ऐसा होगा तभी ये low applicable होगा otherwise ये low applicable नहीं होगा clear है तो इस पर इसका क्या मतलब independent utility का मतलब वो समझते हैं पहले बच्चे independent का मतलब होता है पूरी तरीके से आजास होता नतर जो किसी दूसरे पर dependent ना हो उसको हम क्या वोलेंगे independent बोलते हैं तो बच्चे for example आप करने तो अर उसको हम कर दो होगा वोले कर दोड़ी मतलब पर सक कर दो एंगा जावारं मतलब पर आप हो कि अच्चे एंग। झाल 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 झाल